बिहार के मोतिहारी से पकड़ा गया याकूब खान दुबई में बैठे अप, अपने आकाओं से आतंकवादियों के कहने पर बिहार के युवाओं को ट्रेनिंग देकर आतंकी बना रहा था। बिहार में याकूब नए नए बच्चों को, युवाओं को अपने झांसे में लेकर उनका ब्रेन वॉश करता था और उनको आतंकी बनाने के लिए, आतंकी गतिविधि में शामिल होने के लिए ट्रेनिंग दे रहा था। पिछले दिनों याकूब को एनआईए की टीम और पटना एटीएस साथ में मिलकर लोकल पुलिस के सहयोग से ज्वाइंट ऑपरेशन में गिरफ्तार करती है। याकूब को पूर्वी चंपारण के Chakia से पकड़ा जाता है और यहीं से उसका एक वीडियो वायरल हो गया था जिसमें वो पीएफआई का झंडा लगाकर लड़कों को ट्रेनिंग दे रहा था। Chakia के गांधी मैदान में वो युवाओं को बरगलाने के लिए, उनका ब्रेन वॉश करने के लिए ट्रेनिंग देता था और उसका वीडियो जब सामने आया तो जांच एजेंसियों को एकदम उनके अंदर हड़कंप मच गया, क्योंकि ये काम पूरे देश के लिए खतरा था। वो समाज में आतंक फैलाने के लिए, आतंकी गतिविधि करने के लिए लोगों को उस्का रहा था और उनको ट्रेनिंग दे रहा था। जिस पीएफआई को भारत के गृह मंत्रालय ने बैन कर दिया है, उसके पी उस पीएफआई के साथ वो याकूब जुड़ा हुआ था। वो पीएफआई का मास्टर ट्रेनर है और पीएफआई से जुड़कर वो मोतिहारी में एक आतंकी ट्रेनिंग कैंप चला रहा था। जिस बिहार को, पूर्वी चंपारण को आतंकी गतिविधियों से दूर रखा जाता है, ऐसी कोई घटना इस इलाके से सामने नहीं आती थी। वहां रहकर, वहां छिपकर ये आतंकी मॉड्यूल चला रहा था। अब याकूब खान ये सब किसके इशारे पर कर रहा था, कैसे ये नाम बदल बदल कर अपनी पहचान छुपाकर सारे आतंकवादी कामों को अंजाम देता था, विस्तार से सारी बात वीडियो में आगे बताएंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Janta Junction देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। दो दिन पहले एनआईए ने पटना एटीएस के साथ एक ज्वाइंट ऑपरेशन किया। इसमें Chakia की जो लोकल पुलिस थी, ये इन लोगों भी शामिल थे, ये लोग भी सहयोग कर रहे थे और इन सब लोगों ने मिलकर पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी पीएफआई का जो मोतिहारी में एक संगठन चल रहा था, मोतिहारी में पीएफआई जो एक टेरर मॉड्यूल चला रही थी, उसका मुख्य कर्ता धर्ता इस आतंकी गतिविधि का जो मुख्य आरोपी या मास्टरमाइंड कह ले, जो याकूब खान था, जो अपना अलग अलग नाम बदल कर रह रहा था, अपना अलग अलग पहचान बताकर रखता था और कहीं उसको सुल्तान तो कहीं उस्मान, कहीं याकूब, इन सब नामों से जाना जाता था। इसको एनआईए और पुलिस मिलकर गिरफ्तार करती है। इसके बाद एनआईए इसको गिरफ्तार करने अपने साथ वो ले जाते हैं, इसके बारे में जांच पड़ताल होता है, इससे पूछताछ की जाती है और तब से मामले में नई नई जानकारी सामने आ रही है, नए नए खुलासे हो रहे हैं। याकूब का गिरफ्तार होना इस मामले में पंद्रहवीं गिरफ्तारी है, इससे पहले भी चौदह लोग गिरफ्तार हुए हैं। और जब उससे पूछताछ हुई, जांच हुआ तो पता चला कि 22 साल का याकूब दुबई में बैठे आतंकवादियों से लगातार संपर्क में था, उन्हीं के दिशा निर्देश पर यह सारा काम करता था। याकूब दुबई में बैठे आतंकवादी मोहम्मद सज्जाद, रियाज, मोहम्मद आरिफ, मोहम्मद बिलाल समेत कई आतंकवादियों के संपर्क में था। इनसे ये लगातार बातचीत करते रहता था, इनसे व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से इसकी बात होती थी, उनसे चैट करता था। उधर से ये लोग जो डायरेक्शन देते थे, जो दिशा निर्देश देते थे, वो जो आदेश उनके तरफ से आता था इसका ये पालन करता था और यही काम ये मोतिहारी से सटे Chakia में कर रहा था। पूर्वी चंपारण में ट्रेनिंग, टेरर ट्रेनिंग कैंप चला रहा था, यानी आतंकवादी बनने का ये नए युवाओं को ट्रेनिंग देता था।
याकूब खान का इन आतंकवादियों से बातचीत करने का कई प्रूफ मिल गया है। एनआईए की जांच ने इस आतंकवादियों के साथ बातचीत करने का व्हाट्सएप का चैट, व्हाट्सएप का कॉल का प्रमाण, ये सब उन्होंने जमा किया है। और इसके अलावा याकूब का ट्रेनिंग देते हुए वीडियो भी सामने आया था, जिसमें वो पीएफआई का झंडा लगाकर युवाओं का ब्रेन वॉश कर रहा था। तब से जांच एजेंसियां इसके पीछे पड़ी हुई थी। इसको गिरफ्तार करने के लिए जगह जगह पे छापेमारी की जा रही थी, लेकिन बेहद चालाकी से ये वेश बदलकर, अपना नाम बदलकर पुलिस को हर बार चकमा दे दे रहा था। दो दिन पहले एनआईए ने मोतिहारी में छापेमारी करके इसको पकड़ा। इससे पहले अपनी चाची के साथ, जो पड़ोस का जिला है पश्चिमी चंपारण, उसके बेतिया में जाकर ये रह रहा था। कुछ दिनों के लिए वहां पर छिपा हुआ था। कभी भी ये अपना लोकेशन एक जगह पे नहीं रखता था, लगातार वो अपना लोकेशन बदलता था। अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम बताकर ये रहता था ताकि पुलिस इसको गिरफ्तार ना कर सके, इसके बारे में कुछ पता ना चल सके। गिरफ्तार होने से पहले ये बेतिया में था। बेतिया के बाद ये सीधे नेपाल चला गया। ये नेपाल के पोखरा गया, वहां पर इसका एक टेरर मॉड्यूल का एक और जो दूसरा आरोपी है, इसका साथी इरशाद आलम, उसके साथ ये कुछ दिन रहा। कई दिन तक नेपाल में इरशाद के साथ जब ये रहा, लेकिन बीते 18 मार्च को इरशाद को एनआईए गिरफ्तार कर लेती है। इसके बाद याकूब वहां से भाग जाता है और भागकर मुंबई के धारावी में पहुंचता है, जहां उसकी एक और चाची रहती थी। और यहाँ याकूब के कई दोस्त भी थे। नेपाल से सीधे वह मुंबई छुप कर रहने लगा। फिर वो जब उसको मुंबई में भी दिक्कत हुआ, उसको लगा कि पुलिस यहाँ भी गिरफ्तार कर सकती है, तो अप्रैल में वो फिर मुंबई से वापस पूर्वी चंपारण लौटा। और यहाँ भी वो एक जगह नहीं रह रहा था। कभी वो पूर्वी चंपारण में रहता तो कभी यहाँ से सीतामढ़ी चला जाता, कभी बगल के जिले मुजफ्फरपुर में चला जाता था। और ऐसे ही करके वो अपने रिश्तेदार, अपने दोस्तों के यहाँ छिप छिप कर रह रहा था। लेकिन एनआईए और पुलिस भी लगातार इसके लोकेशन को ट्रेस कर रही थी, इसके बारे में पता लगा रही थी। दो दिन पहले आखिरकार पुलिस की गिरफ्त में ये आ गया और एनआईए इसको अपने साथ ले गई है। अब इसके टेरर मॉड्यूल के बारे में, इसके आतंकी गतिविधियों के बारे में कई चीजें सामने आई हैं। बाकी एनआईए मामले में और जांच कर रही है और इससे जुड़ा कोई और अपडेट आएगा तो हम उसे आप तक पहुंचाएंगे। बाकी आप इस विषय पर क्या कुछ कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय बता सकते हैं। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।